नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है कगन और स्वाकत है आज किस वीडियो में आज किस वीडियो में हम आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम को एड्रेस करने वाले हैं बहुत बड़ी प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं कई लोग कहते हैं कि यार मेरी गाड़ी की हेडला अगर आपने वीडियो बनाई थी वो भी आप देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखी है तो आगे बढ़ते हैं आप इस वीडियो में अगर वो वीडियो आपने देख रखी है तो देखो ये प्रोजेक्टर्स ये रिफ्लेक्टर्स ऐसे दिखते हैं इस पूरी वीडियो मे अप्ग्रेट करना चाहिए यही लगता है ना आप लोगों को लेकिन मैंने इसका reality check किया मैंने proper जो है lumix lumens जो है वो check किये मतलब luminous flux कितना आ रहा है proper एक तरीकिस दिखा मैंने halogen और halogen bulb से मेरे stock i20 में उसके साथ मैंने led bulb जो है यह यह वाले bulb मैंने use किये और मैंने check किया properly और मुझे लगा मुझे पता चला लगा नहीं लगा तो मुझे भी यह था कि powerful led लेकिन मुझे पता चला कि actual में powerful नहीं है ठीक है properly सच बता रहा हूँ बहुत अच्छे से test किया दूर headlight head high beam low beam हर तरीके से pass में दूर रहके हर तरीके से check किया मैंने और यह उतने powerful नहीं निकले decent मतलब बराबर के powerful थे लेकिन फिर मतलब ही क्या upgrade का जब वो ही उतने powerful ऐसा क्यों हुआ वो मैं आपको बताता हूँ कारण इसका आपको बताता हूँ मुझे तो पहले से पता था कैसा होगा लेकिन मैंने यह मंगाया banggood.com से मंगवाए हैं मैंने पैसे नहीं दिया खरीदा नहीं मंगवाए हैं मैंने उन्होंने बेज दिया तो सबसे पहले तो thankyou banggood.com उनको और लेकिन यह आप नहीं मंगवाएंगे अगर मैं यह वीडियो पूरा देख लेंगे तो तो मैं आपको बताता हूँ क्यों देखो LED जो headlight होती है वो normal headlight की तरह नहीं होती है मतलब उनका structure normally नहीं होता है कंपनी जब भी किसी गाड़ी में LED headlight देती है तो बहुत ही properly research करके एक अलग तरीकी का headlight design करके देती है for example आप कहेंगे कि आपने का powerful नहीं है लेकिन Honda City में आती है Renault Capture Jam उत्राखन लेके गया थे उसमें थी Mary Dominar उसमें है Duke 390 में आती है प्रॉपल यह तब जाके वह रोड पे अच्छी तरीके से रोश्नी दे पाती है मेरी Dominar का example हो यह मेरी Dominar में लगे हुए LED light है और यह आप सीधा सीधे आंको से देख नहीं सकते है अगर आप चाहो ना कि मैं खड़ा हूँ और Dominar की light देखनी है आप देखना कहीं बैठके Dominar, Duke 390, Reno Capture, Honda City इनकी light देखना जो actual light filament होता है यह वाला यह आप ढूनना कहीं से आपको दिख जाएगा क्या खड़े खड़े नहीं दिखेगा वो hidden होता है थोड़ा सा छुपा होता है ताकि वो light जो है reflectors पे गिरे और reflector होने आगे भीजे वो एक पूरी तरीके से properly designed चीज है ठीक है इसी लिए वो बहतर काम करती है फॉर्चुनर इगनिस जो है जिन में projector headlamps में LED लगी आती है यह एक set angle होता है इनका कि बई lens जो है उससे इतना दूर इतना fast जो है आपको रखना है तभी जो है light properly गिर पाएगी road पे और जो है proper illumination हो पाएगा मैंने इसे properly explain करने की कुशिश की है यहाँ देखो आप जो dominar वाला system वापस विर से कि यहाँ पे यह जो है lights high beam जैसे ही मैं on करता हूँ light आप देखो कि वो जल जाती है और यहाँ पर यह पता चलता है कि हाँ वो light जो है थो हो दी है reflectors पे और reflectors से थो होने के बाद वो जो है जमीन पे गिरती है इसी लिए यह technology proper काम करती है अब बात की जाए upgrade की मतलब यह तो चलो company दे रही है upgrade करना है आपको लगता है मेरा halogen powerful नहीं है headlight में करते हैं इंडिया में वो illegal है हर state में illegal है ठीक है तो किसी भी तरीका modification वैसे भी illegal है फिर भी क्योंकि police वगरा जो भी है वहाँ पे जो law के रक्षक है हम उनको इतना नहीं पता है कि कौन सी गाड़ी में LED आती है कौन सी में नहीं आती है तो आम तोर पे हम लोग बच जाते है वैसे projector headlamps में आप चाहो तो आप LEDs यूज कर सकते हो कारण ये है क्योंकि projector headlamps में बले ही design सही ना हो लेकिन वो फैलती नहीं है ठीक है आँखों पे नहीं गिरती है किसी की और क्योंकि वो एक direction में ये project होती है तो आप वहाँ चाहो तो यूज कर सकते हो मैंने किया था use projector headlamps में लेकिन कोई भी फाइदा नहीं वा अठारा सो रुपे की LED है मानो अगर मैं खरिकता इसे और मैं लगाता और फिर मैं ये कहता यार कुछ नहीं बस दिखती है लग है गाड़ी बाकी तो मुझे actual मैं मेरे को देखके कोई मजा नहीं आ रहा night vision कोई improve नहीं हुआ है अगर ये words मेरे हो तो फिर क्या मतलब अठारा सो रुपे आप दोगे आपका vision तो improve हुआ है नहीं हाँ ये है कि अगर आपको थोड़ा अलग look चाहिए कि हाँ मेरी गाड़ी थोड़ी सी अलग दिख जाए तो मैं use कर लूँ वो चीज हो सकती है लेकिन vision इस से improve नहीं हो बारा है क्योंकि आप जो है इनको properly design किये हुए headlamp assembly में नहीं रख रहे है इस वज़े से चीक है एक और चीज warranty void हो जाती है इनसे warranty जो है companies जो है warranty खराब कर देती है अगर आपने ये लगा ली तो company आपको warranty नहीं देगी बले आपने तार नहीं कटा existing चीज में लगा ली लेकिन company warranty नहीं देती है क्या करें है तो जबरी नहीं है हर बार आपकी warranty void हो जाए कि ये डबा है मैंने ली आया है बहुत बड़ी आया है बहुत मजा आ रहा है यहां भी लगा लो वहां भी लगा लो जिस तरीके से वो recommend कर रहे है तो भाई देखो आप sales कर रहे हो ठीक है समान बेचो इमान मत बेचो पना ठीक है क्योंकि आप बताईए आप खरीदो कि इसका logic क्या उसके बाद में जो चीज illegal है वो आप ऐसे खुल के बेच रहे हो और उसके बाद में भी इसका use नहीं आ रहा है आपने reflector headlam में use क्या कई मैंने देखा कई youtubers जो है जिन्होंने video बनाई है इवन कई logo में देखा है मैंने reflector headlam में ये use कर लेते हैं बहुत ही घटिया और बेवकूफ हरकत है आपकी अगर आप करते हैं तो please ऐसा मत करो थोड़ी सी समझ रखो अगर आपको नहीं पताया तो फिर at least क्योंकि आपके वास इतनी सारी audience है तो उनको गलत तो गुमरा तो मत करो बाकी मेरा कुछ नहीं है मुझे कोई मतलब नहीं है आप जोशा हो करो obviously बाकी मेरी आप लोगों से दो requesters जोगी लोग इस वीडियो को देख रहे है reflector headlam में LEDs upgrade मत करवाओ दूसरी चीज high beam पे मत चलाओ please high beam पे गाड़ी मत चलाए करो कुछ वक्त कली जडर्वत होती है high beam की उस वक्त यूज कर लो बंद कर दो बस इतना सा मेरा कहना है आप लोगों को high beam पे क्यो चलाती हो यार बाकी तो क्या है अब ही reflector वारे हाँ इस particular light की बात करता हूँ night eye की ये light है 9000 Lumen और 6500K के color temperature है एक तो जब भी आप LED वगरा जो भी light कहीं भी इस्तमाल करते हो कोशिश करो कि 6500K से उपर आपका color temperature ना जाए वो blue color किसी होती है और बड़ी बद्दी लगती है तो बेटर है आप उस पे ना जाओ इसी तक ठीकी रहो 6500K ठीक होता है उसके बाद में 9000 Lumen अच्छा है high मतलब आपके लिए high definition कह सकते हो आप उसे even 12000 Lumen भी आता है फिर उससे उपर जाने का मुझे मतलब नहीं लगता है लेकिन ये वाली तो वैसे भी उतनी properly काम नहीं करनी है आपके लाइट रॉष्णी ज्यादा हो जाएगी फैल जाएगी एकी जगे दूर का दिखेगा नहीं तो क्या मतलब वो वाली चीज़े होती है उसके बाद में क्या अगर आपको चाहिए पंगवा सकते हो नीचे लिंक दे दूँगा banggood.com से आया है अगर आपको सचमे प्रॉबलम है कि आपको लाइट में दिखनी रहा है राइट में दिखनी रहा है आपकी लाइट कमजूर है तो आप बेटर है कि थोड़े बड़े हलोजन बल्ब पे शिफ्ट कर जाओ हलोजन क्या होता है 360 degree light फैकता है चारो तरफ फैकता है तो वो reflector उसी हिसाफ से design होते है ये चारो तरफ नहीं फैकता है यहाँ LED strip है यहाँ LED strip है उसे साफ से फैकेगा जो अपने Innova वगेरा Innova अपने Fortuner Ignis जिन में LED lights आती है उनमें भी जो projector headlamp उसके अंदर इसमें fixed set angles होते है कि light इस तरफ हैकेगा और फिर वो reflect होके उस projector में से project होगी ये सब चीजें देखती है याँ आप ऐसे थोड़ी अपडेट कर लोगे कह रहे हाँ ये खोलके ये लगा दे वो नहीं होता है तो I hope आपकी जो doubts है वो clear हो गया है कि आपको लेना है नहीं लेना है लेना है तो description में लिंग दिया हुआ है मैं तो क्या कर सकता हूँ बाकी फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ वीडियो पसंदा है दोस्तों like, share, subscribe कर दीजिए अगली वीडियो तक के लिए दोस्तों helmet पैनी, seatbelt पैनी, सुक्षिछ चलिए, धन्यवाद